पुआ हलो एंडिया के डिफेंस से से एक बहुत बड़ी निज निकल कर सामने आ रही है क्योंकि इंडिया आप खुद का टू नुकलियर पावर्ड सम्मरीन्स बिल्ड करेगा यह आप पिछ आप देख सकते हैं इंडिया टू बिल्ड तू नुकलियर पावर्ड अटैक सम्मर इस न्यूज को इंटर्नेशनल मीडिया भी खूब कवर कर रहा है क्योंकि इंडिया क्लास की सब्मरीन बिल्ड करने जा रहा है जो दुनिया के कुछी देशों के पास और आज मैं इस वीडियो में आपको न्यूक्लियर पावर सब्मरीन और एसे से के बारे में बताऊंगा औ क्या होती हैं वह जान लेते हैं देख ये असे सब्मरीं इक नूंक्लियर पावर्ड़ अटेक सब्मरीन होती है लुश किया जाता जैसे दुस्मनकी सब्मरीन निटिय्ट को अटेक करना speeds of 24-30 knots I hope you got it तो इंडिया ले two nuclear powered submarines SSN build करने की तयारी कर ली है क्योंकि चाइना आए दिन किसी ना किसी देश के maritime waters में अपनी spy submarines से information collect करते रहता है जिससे चाइना के सारे पलोसी देशों के लिए चाइना एक बहुत बड़ा तो इसी कड़ी में इंडिया ने भी SSN submarines build करने का decision लिया है जिससे चाइना के होश उड़े हुए हैं और इन दोनों nuclear power submarines की combined cost around 3.6 billion dollar की बताई जा रही है एंड ये submarines SSN इंडिया के advanced technology vessel project का part है जो विशाखा पत्रनम के ship building center में build की जाएंगे एंड इन submarines को लासन एंड टूब्रो बिल्ड करेंगी एंड इसी same port में advanced technology vessel project के अंडर में ही पांच nuclear submarines और भी बनाई जा रही हैं अंडर अरिहंत क्लास और जो two nuclear powered submarines SSN build की जा रही है इसमें 90% made in India components का यूज किया जाएगा जो 2014 तक operational होंगी और अगर हम इंडिया को चाइना से submarines में compare करें तो चाइना के पास दुनिया की largest navy है with at least 370 ships and China के पास इस समय 70 submarines हैं जिनमें से 12 SSN submarines हैं and China इन ही 70 submarines की मदस्ते South China Sea से लेकर Indian Ocean and Beyond अपनी dominance बना कर रखना चाता है दिखे चब भी हम इंडिया और चाइना का level power में compare करेंगी तो हमें इसमें एक imbalance देखने को मिलेगा क्योंकि इंडिया के पास 18 submarines हैं जिनमें से 2 nuclear powered ballistic missile submarines और SSBN हैं Out of each 16 submarines कालवरी, सिंधु गोस और शिशुमार क्लास डीजल electric powered submarines हैं और 2 SSBN अरिहंत क्लास की हैं जो enriched uranium powered submarines हैं और रिसेंटली इंडिया की cabinet committee on security ने SSN को 5 सालों बार जिसे इंडिया ने डुमेस्टिकली बिल्ड करने के लिए प्रपूच किया हुआ था उसे अब जातर अप्रूव कर दिया हैं और यह सब तब हो रहा है जब 2021 में रश्या की अकूला क्लास सब्मरीन जिसे इंडिया ने लीच पर लिया था उसकी लीच एक्सपायर हो चुकी है और इंडिया एंड रश्या अने दर अकूला क्लास सब्मरीन की डील अन लीच को final नहीं कर सके थें क्योंकि रश्या एंड उक्रेइन का वार चल रहा जिससे पूरी जियो पॉलिक्स इक्वेशन यूरेजियन दीजन में चेंज हो चुकी है अब यहां सबसे बड़ा क्वेश्चन है कि भारत के लिए नुक्लियर पावर सब्मरीन और SSN इतनी क्रूशल क्यों है देखिए करेंटली चाइना के लावा बस कुछी देशों के पा टीजल इलेक्ट्रिक सब्मरीन यह बहुत ही फास्ट्वेर क्वाइटर जिसे डिट्रेक्ट कर पाना बहुत ही मुश्किल है और यह अंडर्वाटर लॉंग पीडियर्स ऑफ टाइम रह सकती है एंड SSN सब्मरीन इंडिया की एजिंग सब्मरीन स्प्रीट और साउथ एश् और इंडिया के पास अटाइक सब्मरीन स्पावर बाई नुक्लियर अनर्जी के आनी से इंडिया की डिटरेंस और ऑपरेशनल कापेसिटी और भी इनहांस हो जाएगी एज वेल एज बॉल्स्टर इस अंडर्वाटर फाइटिंग पार तो फ्रेंड्स तो मीत करता हूं कि वीडियो आपको जुरूर प्रसंदाया होगा वीडियो प्रसंदाया तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना बूलें थैंक्स पाउचिंग